यूनिट थ्री, धारा का चुंबकीय प्रभाव और चुंबकत्व। कक्षा बारह physics, मैं रमेश प्रसाद बडोनी, physics लेक्चरर, आज शुरू करूँगा। जैसे कि हमने पूर्व सेशन में ये देखा था और सीखा था कि विद्युत धारा ले जाने वाले तार या चालक के चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र कैसे ज्ञात करते हैं। इसी तरह से हमने बायोट सावर्ट के नियम और उसके सूत्र का व्यंजक भी निर्धारित किया था। बायोट सावर्ट के नियम का वेक्टर फॉर्म को भी हमने ज्ञात किया था और उसके फॉर्म को हमने देखा था। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कैसे ज्ञात करते हैं उसे भी हमने बायोट सावर्ट के नियम से वेक्टर के रूप में प्रदर्शित किया था। चुंबकशीलता और विद्युत चुंबकशीलता में आपस में क्या संबंध है उसको भी हमने ज्ञात किया था और जो हमने प्रकाश की चाल से उसके संबंध को वहाँ पर निर्धारित करके आपको दिखाया था। बायोट सावर्ट और कूलाम के नियम को हमने तुलना करके भी देखा था। तो आज हम कंटिन्यू करते हैं इसी चैप्टर को धारा का चुंबकीय प्रभाव और चुंबकत्व पार्ट्स में, जो हमारे पास आगे के संबोध हैं आज के सीखने के लिए। उनमें सबसे पहले धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करेंगे। दाएँ हाथ या दाएँ हथेली का नियम को पढ़ेंगे, इससे हम विद्युत चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करेंगे। इसके बाद मैक्सवेल का दक्षिणावृत नियम या स्क्रू रूल को हम थोड़ा सा फोकस करेंगे। उसके बाद परिमित लंबाई के रेखीय धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करेंगे और आखिर में वृत्ताकार धारावाही कुंडली के अक्ष के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करेंगे। तो ये हमारे आज के इस सेशन में मुख्य सीखने के संबोध हैं। आओ शुरू करते हैं। सबसे पहले धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हम सामान्यतः दो नियमों से ज्ञात करेंगे, जिसमें सर्वप्रथम जो हमारे पास एक नियम है कि हम दाएँ हाथ की हथेली के नियम से ज्ञात कर सकते हैं, या फिर हम चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को मैक्सवेल स्क्रू रूल या मैक्सवेल के पेंच नियम से भी ज्ञात कर सकते हैं। तो जैसे कि आपको यहाँ पर पहले के संबोधों में भी कहीं ना कहीं ये जिक्र आया था कि जो चुंबकीय क्षेत्र है और बल है और विद्युत धारा की दिशा है वो आपस में आपस में एक दूसरे के लंबवत होती है और ये हमें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को ज्ञात करने में मदद करता है। और कक्षा 10 में भी हमने इस संबोध को पढ़ा था कि विद्युत क्षेत्र की जो बल रेखाएँ हैं और जो बल है और जो विद्युत धारा की जो बहने की दिशा है, वो तीनों आपस में एक दूसरे के लंबवत होती है। तो इसके हिसाब से भी हम चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसी को आगे बढ़ाते हुए हम दाएँ हाथ का जो हथेली का नियम है उसके बारे में अगर ध्यान दें तो इस नियम के अनुसार यदि हम अपने हाथ का पंजा इस प्रकार फैलाएँ कि जो अंगूठा है वो विद्युत धारा तथा जो उंगलियाँ हैं वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को इंगित करेंगी, तो जो हमारी हथेली का सेंटर वाला हिस्सा है वो जहाँ पर ज़्यादा धक्का लंबवत की दिशा में लगेगा वही चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करेगा। हम इस चित्र के माध्यम से यह भी समझ सकते हैं कि जो हमारे सेंट्रल पोजीशन है हाथ हथेली की, वो चुंबकीय बल की दिशा को और जो उंगलियाँ हैं वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, जबकि अंगूठा है वो विद्युत धारा की दिशा को यहाँ पर प्रदर्शित कर रहा है। इसी तरह से मैक्सवेल का दक्षिणावृत जो नियम है वो क्या कहता है? यह नियम कहता है कि यदि हम पेंच को कसते समय पेचकस को दाएँ हाथ में पकड़कर इस प्रकार घुमाएँ कि पेंच की नोक चालक में बहने वाली धारा की दिशा की ओर आगे बढ़े, तो जिस दिशा में पेंच को घुमाते हैं वह चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा होती है। इसे हम सामने जो चित्र है उसकी मदद से समझ सकते हैं। तो यहाँ पर ये चित्र हमें क्या शो करता है कि धारावाही चालक के तल में अगर हम एक बिंदु P मान लें जिसकी दिशा जो है विद्युत धारा पेंच की नोक की दिशा में बह रही है, तो बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा तल के लंबवत नीचे की ओर तथा दूसरी स्थिति में यदि हम P डैश कोई बिंदु ले लें तो वहाँ पर चुंबक क्षेत्र की दिशा लंबवत और ठीक ऊपर की ओर होगी। तो यानी यहाँ पर हम वाइस वर्षा देख सकते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कैसे ज्ञात करते हैं। तो जैसे कि हमने देखा कि हमारे पास दाएँ हथेली के नियम से या मैक्सवेल के दक्षिणावृत नियम से किस तरह से हम कन्वेंशनली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को ज्ञात कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर शुरू करेंगे परिमित लंबाई के रेखीय धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र। परिमित लंबाई से मतलब है फाइनाइट लेंथ, और जो लेंथ कैसी ले ली हमने, एक रेखीय ले ली, मतलब सीधी लंबाई ले ली। तो कोई भी चालक है, से कोई वायर है या कोई चालक है, तो उस चालक पर यदि करंट फ्लो कर रही हो तो उसके आसपास कितना चुंबकीय क्षेत्र होगा उसको हम यहाँ पर ज्ञात करेंगे।
तो मान लेते हैं कि हमारे पास एक सरल चालक है जिसमें आई विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है और चालक के समीप कोई बिंदु P है जहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। तो चित्र के अनुसार यदि हम कोई बिंदु P ले लें जो चालक पर PQ दिशा में लंबवत है और P की PQ जो है वो R दूरी पर है, यानी P बिंदु वो R दूरी पर है चालक से। तो माना कि चालक एक स्मॉल एलिमेंट EF है और इस चालक पर जो स्मॉल एलिमेंट EF लिया है, यह बिंदु P से x दूरी पर है तथा जो ये स्मॉल लंबाई dl है उसके लिए हम कह सकते हैं या हम अपने कन्वेंशनली डायग्राम में मान लेते हैं कि कोण EPQ बराबर फाई, कोण FPE बराबर d फाई, कोण EFP बराबर थीटा होगा। तो इस अल्प लंबाई dl के लिए हम कह सकते हैं कि कोण QEP बराबर थीटा ले सकते हैं, क्योंकि ये यहाँ पर जो थीटा का मान है वो लगभग यहाँ पर क्या आ रहा है, फाई के मान के इक्विवेलेंट ही यहाँ पर वो आता है। तो बायोट सावर्ट के नियम से हम यहाँ पर इस इक्वेशन को लिख सकते हैं, dB बराबर mu naught upon four pi I D L sine theta upon x square. तो जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं उसके हिसाब से हम लिख सकते हैं कि बिंदु P पर जो यहाँ पर Magnetic फील्ड होगा उसका मान होगा mu naught upon four pi I D L sine theta upon x square. तो ये हमने बायोट सावर्ट के नियम को यहाँ पर सीधा सीधा डायरेक्ट अप्लाई किया है और इसी को आगे बढ़ाते हुए हम कह सकते हैं कि जो डी एल साइन थीटा है वो यहाँ पर इजी के बराबर होगा और जो इजी है इस इजी का अगर हम मान निकाल लें, अगर हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है यहाँ पर, तो इसके हिसाब से ये जो इजी होगा वो क्या होगा, वो होगा एक्स डी फाई के। अगर हम इस पूरे ट्रायंगल को यहाँ पर ले लें ई जी पी को, तो इसके इक्विवेलेंट अगर हम इसको ले लें चित्र में, तो जो डी एल साइन थीटा है वो बराबर क्या होगा, ई जी। और ये जो ई जी है ये लंब का मान है, तो ये लंब का जो मान है वो यहाँ पर एक्स डी फाई होगा। तो उस हिसाब से यहाँ पर जो डी एल साइन थीटा का मान है उसको हम यहाँ पर यूज कर लेंगे। तो डी बी बराबर हो गया mu naught upon four pi I D phi upon x. तो x बराबर हो गया यहाँ पर चित्र के अनुसार अगर हम देखें इस ट्रायंगल को, तो यहाँ पर भी हम कह सकते हैं अगर हम क्यू एफ और पी को देखें या हम ई क्यू पी को देखें, तो यहाँ पर हम इस सूत्र से डायरेक्ट लिख सकते हैं x बराबर हमारे पास हो जाएगा आर अपॉन कॉस फाई या r is equal to x cos phi.
कॉस फाई का मान निकाल लिया, सीधे सीधा आधार का मान निकाल लिया तो आधार बराबर, आधार बटे कर्ण बराबर यहाँ पर कॉस फाई होगा। तो उस हिसाब से x बराबर आर बटे कॉस फाई हो जाएगा। तो अब इस मान को हम इस समीकरण में यूज़ कर लेंगे तो यहाँ पर ये हो जाएगा dB बराबर mu naught upon four pi I cos phi d phi upon R. तो ये इस स्मॉल एलिमेंट पर जो चुंबकीय क्षेत्र है उसका मान हमारे पास ये होगा। तो हम जैसे कि चित्र में देख रहे हैं कि यदि हम पूरी रॉड के लिए या पूरे चालक सीडी के लिए बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करें तो हमारे पास ये जो चुंबकीय क्षेत्र है इसका विस्तार फाई वन से फाई टू तक हुआ है। यानी ये एक आ, हमने आर्बिट्रेरी पॉइंट ले लिए हैं सी और डी जहाँ तक ये चालक का विस्तार है, तो वहाँ पर जो कोणीय विस्तार है वो फाई वन से फाई टू तक है। तो ऐसी स्थिति में जो चुंबकीय क्षेत्र होगा वो क्या हो जाएगा, इसका इंटीग्रल कर देंगे। तो ये हो गया बी बराबर mu naught upon four pi I, ये तो कांस्टेंट है, आर भी कांस्टेंट है, और ये हो जाए integral of phi one to phi two cos phi d phi. और फिर हम इसको सॉल्व करेंगे तो बी बराबर हो जाएगा mu naught upon four pi I बटे आर, और कॉस फाई का इंटीग्रल होता है साइन फाई, और इसकी लिमिट है फाई वन से फाई टू तक। तो ये हो गया sine phi one to phi two. और फिर हम इस वैल्यूज को रख लें यहाँ पे, तो बी बराबर हो गया mu naught I upon four pi R. और यहाँ पर हम कह सकते हैं कि अगर हम इसको लिमिट यूज करें तो अगर हम इसको लिखें तो ये हो जाएगा हमारे पास minus of sine phi two, फिर minus sine of phi one. तो इन मानों को हम यहाँ पर रिवर्स भी कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा b बराबर mu naught I upon four pi I बटे R sine phi one plus sine phi two. तो ये हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने इसको आ, किस तरह से इसका ऑर्डर चेंज किया है। इसी तरह से हम कह सकते हैं कि यदि चालक सी डी और बिंदु पी आ, एक ही कागज के तल में है तो जो बी की दिशा होगी वो कागज के हमेशा लंबवत होगी। तो यानी सामान्य तौर पे जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है वो करंट की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर होगी। तो यहाँ पर हम इसको आगे बढ़ाते हुए कुछ कंडीशन लगा लेते हैं कि यदि हमारे पास ये जो चालक है अगर ये अनंत लंबाई का है तो उसके लिए हम इसको रिस्ट्रिक्ट भी कर सकते हैं। यदि हम कहें कि फाई वन बराबर फाई टू बराबर 90 डिग्री, यानी ये 90 डिग्री पर है दोनों पॉइंट जो है हमारे फाई वन और फाई टू, तो उस समय हमारे पास जो चुंबकीय क्षेत्र होगा इन वैल्यूज को यूज कर लेंगे। तो ये हो जाएगा sine 90 plus sine 90, sine 91 होता है तो हमारे पास ये जो वैल्यू हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, यहाँ पर टू आ जाएगा sine 90 plus sine 90, तो ये हो गया b बराबर mu naught upon four pi two I upon R.
तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं, बी बराबर mu naught upon two pi I बटे आर, और चाहे तो आप इसको वैसे ही भी रख सकते हैं। इसी तरह से हम ये मान लेते हैं कि यदि मान लीजिए हमारे पास जो फाइव वन है वो 90 डिग्री तक है और फाइव टू ज़ीरो डिग्री पे है, यानी वो वहाँ पर कोई मोमेंट नहीं करा, वो रॉड हमने उसका जो विस्तार है उस पॉइंट पर उसको हमने ज़ीरो एंगल पे ले लिया, डी पॉइंट को हम ज़ीरो एंगल पे रख लें, तो उस समय जो बी का मान हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, mu naught upon four pi I upon R, यानी एक साइन 90 था और एक साइन ज़ीरो था, तो साइन ज़ीरो ज़ीरो होता है। तो ये फॉर्मूला हमारे पास हो गया बी बराबर mu naught upon four pi I बटे आर. इसी तरह से हम इस फॉर्मूले को देखकर ये कह सकते हैं कि यहाँ पर क्योंकि mu naught upon four pi एक कांस्टेंट टर्म है, तो जो बी है वो समानुपाती होगा आई के और बी जो है व्युत्क्रमानुपाती होगा आर के। तो उस हिसाब से हम कह सकते हैं कि बी समानुपाती आई बटे आर. तो इसको हम, इस रिलेशन को हम ग्राफिकली भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो जैसे कि हम ये ग्राफ देख रहे हैं, ये बताता है कि जो बी है वो दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी जो चुंबकीय क्षेत्र है उसका मान लगातार घटता चला जाएगा जब जो है दूरी का मान बढ़ता चला जाएगा। तो इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जो रेखीय धारावाही चालक पर जो बल लगेगा तो वहाँ पर जो रेखाएँ होंगी, जो चुंबकीय बल रेखाएँ होंगी, वो एक तरह से कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स के रूप में होंगी। इसको हम यहाँ पर एक सिंपल इंटरैक्टिव से भी देख सकते हैं और हमने इसको पहले भी देखा हुआ है कि जैसे कि हमने पूर्व सेशन में भी इसको दिखाया था कि चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें चुंबकीय बल का संसूचन होता है, वहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होती है वो एक तरह से हम जो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स वहाँ पे बन रहे होते हैं उन सर्कल्स के बनने के हिसाब से हम उसको दर्शा सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको ये दिखता है कि किस तरह से जो है चुंबकीय क्षेत्र की जो बल रेखाएँ हैं वो धारावाही चालक के
कट रही हैं। तो यहाँ पर ये पता चलता है जो चुंबकीय क्षेत्र है वो उसकी जो ये नंबर ऑफ़ लाइंस यहाँ पर दिखा रहे हैं, यानी जो उसका इम्पैक्ट है, चुंबकीय क्षेत्र का जो प्रभाव है या जो बल वो महसूस कर रहा है, वो केंद्र पर।
लंबवत और कॉन्सेंट्रिक सर्किल के रूप में जो है वो फैल रही हैं। तो यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि चुंबकीय क्षेत्र में जो परिमाण है और जो दिशा है वो हम मैग्नेटिक निडल से भी ज्ञात कर सकते हैं। और जो ये बता रही है कि यहाँ पर एक धारावाही चालक पर जो बल रेखाएँ हैं वो लगातार एक कॉन्सेंट्रिक सर्किल के रूप में दिखाई जा रही हैं या इस तरह से वो फैलती हैं। तो सेंटर पे उनका इम्पैक्ट ज़्यादा होता है जबकि जैसे जैसे दूरी बढ़ती है तो वैसे वैसे जो चुंबकीय क्षेत्र है उसका मान लगातार कम होता चला जाता है। तो हम ग्राफिकली भी इस चीज़ को समझ रहे हैं और इस इंटरैक्टिव के माध्यम से भी हमने ये देखा कि किस तरह से जो है हमारे पास जो चुंबकीय बल रेखाएँ हैं वो कॉन्सेंट्रिक सर्किल का निर्माण करती हैं। तो हम अब आगे जो है एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं बायोट सावर्ट लॉ का, और उसमें हम ये बताएँगे कि किस तरह से वृत्ताकार धारावाही कुंडली के अक्ष के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करेंगे। तो अभी तो हमने एक स्ट्रेट वायर या स्ट्रेट कंडक्टर लिया था जिसकी फाइनाइट लेंथ थी। अब हम एक वृत्ताकार कुंडली ले रहे हैं और उसके अक्ष के अनुदिश किसी पॉइंट पर हम चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करेंगे। तो जैसा कि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि हमारे पास एक वृत्ताकार कुंडली जिसकी त्रिज्या A है और जिसमें आई धारा प्रभावित हो रही है, तो कोई बिंदु हमने P ले लिया और जिस बिंदु P पर हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने वाले हैं। तो जैसे कि हमें दिखाई दे रहा है कि कोई कुंडली जिसमें आई धारा प्रभावित हो रही है और उस कुंडली के चारों ओर किसी भी पॉइंट पर कितना चुंबकीय क्षेत्र होगा तो वो हम ज्ञात कर सकते हैं। लेकिन अभी हम यहाँ पर क्या ज्ञात करने वाले हैं कि बिंदु P जो कुंडली के अक्ष के अनुदिश रखा है उस पर कितना चुंबकीय क्षेत्र होगा। तो जैसे कि आप इस चित्र में देख रहे होंगे कि हमने इस कुंडली में एक छोटा सा एलिमेंट dl लिया और जो AB पॉइंट हमने यहाँ पे दिखाया है, हमने ये माना है कि एक छोटा सा एलिमेंट है, जैसे कि हमने करंट कैरिंग कंडक्टर में भी देखा था कि एक छोटे से एलिमेंट के कारण हमने निकाला था चुंबकीय क्षेत्र और बाद में हमने उसे इंटीग्रेट कर दिया था तो पूरे के लिए निकल गया। तो वैसे ही हम यहाँ पर भी करेंगे कि यदि कुंडली को छोटे-छोटे एलिमेंट में डिवाइड कर दें तो इसमें से एक एलिमेंट लेंगे जिसको हम मान लेंगे कि वो पेपर के यानी यहाँ पर लंबो दिशा में है और जिसकी लंबाई यहाँ पर dl है। तो बिंदु P से अगर वो एलिमेंट r दूरी पर है तो हमारे पास वहाँ पर कितना चुंबकीय क्षेत्र होगा वो ज्ञात करना है। तो यहाँ पर भी हम वेरी सिंपल बायोट सावर्ट का नियम लगाएँगे और बायोट सावर्ट के नियम से हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर जो बायोट सावर्ट के नियम से चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होगी डीएल एलिमेंट के कारण, वो क्या हो जाएगी, mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square.
तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो हमारे पास फाई एंगल हमने लिया है वो एलिमेंट डीएल तथा एलिमेंट को P पॉइंट से मिलाने वाली रेखा के बीच का जो कोण है फाई उसको दर्शाता है। और यदि हम उसको 90 डिग्री पे मान लें कि जो एलिमेंट है वो P के सापेक्ष 90 डिग्री पे है तो यहाँ पे साइन 90 का मान 1 हो जाएगा। तो उस केस में dB बराबर हो गया mu naught upon four pi I D L sine 90 upon R square, sine 91 होता है, तो ये हो गया dB बराबर mu naught upon four pi I D L upon R square. तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा आर और dl के लंबवत होने की वजह से यहाँ पे राइट हैंड रूल लगाएँगे तो जो हमें ये बताएगा कि जो चुंबकीय क्षेत्र है वो हमारे पास यहाँ दो वेक्टर में रिजॉल्व हो सकता है। तो एक वेक्टर हमारे पास हो गया dB साइन फाई जो कुंडली के अनुदिश दिशा में है, और दूसरा वेक्टर हो गया dB cos phi जो अक्ष के लंबवत है, यानी जो dl एलिमेंट है उसके जो हमने लंबवत वेक्टर लिया है उसमें ये हो गया dB साइन फाई, और जो इसके परपेंडिकुलर हमने दिखाया है वो हो गया है dB cos phi. तो अनुदिश और लंबवत दिशा में हमें ये देखना है। तो यहाँ पर जो dB हमने लिया है वो हमने कैसे लिया, हमने AB के डायगोनल समान लंबाई का जो element A dash B dash लिया या AB लिया, इसके कारण हम क्या निकाल रहे हैं, चुंबकीय क्षेत्र। जब हम dB निकाल लेंगे तो उसको पूरी कॉइल के लिए ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, चित्रानुसार अगर हम ध्यान से देखें तो चुंबकीय क्षेत्र जो dB cos phi है वो एक दूसरे के इक्वल एंड अपोजिट लगेंगे, यानी dl एलिमेंट AB और AB डैश जो dl एलिमेंट है उन पर जो dB cos phi है उसका मान लगभग शून्य हो जाएगा, जबकि जो dB sin phi है उसका मान यहाँ पर अनुदिश दिशा में प्रभावित होगा, यानी उसका इम्पैक्ट यहाँ पर होगा। तो उस हिसाब से जो B होगा हमारे पास वो क्या हो जाएगा, close integral dB sine phi. Close integral का मतलब है या सर्कुलर लूप ली है तो पूरी लूप के लिए हमने ये क्लोज इंटीग्रल कर दिया dB साइन फाई। तो क्योंकि यहाँ पर हमारे पास साइन फाई अगर हम चित्र के हिसाब से ज्ञात करें तो ये साइन फाई बराबर हो गया ए बटे आर, ठीक है, यानी लंब बटे कर्ण। तो अगर हम इस मान को यूज करें तो b बराबर हो गया close integral of dB sine phi. तो यहाँ पर b बराबर हो गया close integral of mu naught upon four pi I D L upon R square sine phi, ये मान हमने पीछे से डी बी का रख लिया और हमारे पास साइन फाई का मान पता है तो बी बराबर हो गया mu naught upon four pi I D L upon R square into A बटे आर, यानी साइन फाई का मान रख लिया। तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर जो हमारे पास कांस्टेंट टर्म है वो बाहर आ जाएँगे, mu naught A I upon four pi R cube, ये बाहर आ गया तो इंटीग्रल ऑफ डी एल हमारे पास बच गया। तो इंटीग्रल ऑफ डी एल का जो मान होगा यानी वो पूरे सर्कुलर लूप के लिए हो जाएगा टू पाई ए, जहाँ पर ए उस लूप की आ, क्या है, त्रिज्या है, तो उसका परिमाप के बराबर उसकी लंबाई होगी टू पाई ए। और आर का जो मान होगा अगर हम यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय लगाएँगे तो आर का मान हो जाएगा A square plus X square की पावर वन बाई टू। तो पाइथागोरस थ्योरम को यूज करते हुए हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि आर स्क्वायर बराबर A square plus X square, और फिर हम आर का जो मान है रूट में लिख सकते हैं, तो ये हमारे पास उसका मान होगा। तो अब हम ये कह सकते हैं कि इन वैल्यू को यूज करें तो बी बराबर हमारे पास हो गया mu naught upon four pi I A integral of D L upon R cube. इस मान को हमने रख लिया तो ये हो गया mu naught upon four pi I A two pi A बटे A square plus X square की पावर थ्री बाई टू। तो ये बी का मान हो गया mu naught I A square बटे two A square plus X square की पावर थ्री बाई टू। अब मान लें यहाँ पर इस तरह की कई सारी कुंडलियाँ हैं, कई सारे नंबर ऑफ टर्न्स हैं, तो अगर उनकी संख्या हम एन ले लें तो उस समय जो बी का मान होगा वो होगा बी बराबर N mu naught I A square बटे two A square plus X square की power three by two. Simple N से उसको मल्टीप्लाई कर दिया। अब अगर मान लीजिए हमारे पास कुंडली में जो x है, x पॉइंट हमारा यानी p जो है वो लगभग परिधि पर है, सेंटर पे है, तो यदि x का मान जीरो ले लें तो उस समय b का मान हमारे पास क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो उस समय b बराबर हो जाएगा n mu naught I upon two A. इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि किसी भी वृत्ताकार कुंडली के कारण जो चुंबकीय बल रेखाएँ होती हैं वो एक वृत्ताकार पास बनाती हैं, यानी वो सेंट्रली इस तरह से मूव करती हैं, तो हमें पता चलता है कि वहाँ पर जो है जैसे जैसे मैग्नेट को कॉइल के पास ले जाते हैं तो वहाँ पर मैग्नेटिक इफेक्ट बढ़ता है और कुंडली के समीप बल रेखाएँ केंद्रित होती हैं और कुंडली के केंद्र की ओर जाते हुए बल रेखाएँ कॉन्सेंट्रिक होती हैं।
गया है और उसने पास किया है से और वहाँ पर हमने रूट पे ये कॉन्सेंट्रिक लगाई है। जैसे मैग्नेट जो है इस कॉइल के सोलेनॉइड के पास उसका विक्षेपण होता है।
अर्थात कुंडली के केंद्र पर जो बल रेखाएँ हैं वो एक सरल रेखा में होती हैं, जबकि कुंडली के लंबवत वो हमें स्पष्ट दिखाई प्रतीत होती हैं।
ये दर्शाता है कि यहाँ पर विद्युत धारा के कारण जो चुंबकीय प्रभाव होता है। या आप ऐसा भी कह सकते हैं किसी मैग्नेटिक मटेरियल को कुंडली के पास लाने पर वहाँ पर जो डिफ्लेक्शन होता है।
अतः स्पष्ट है कि कुंडली के केंद्र से थोड़े क्षेत्र में चुंबकीय क्षेत्र का मान लगभग समान रहता है।